हेलो फ्रेंड्स, Sanju Ki Healthy Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं परफेक्ट मोजरेला चीज़ की रेसिपी शेयर करने आई हूँ। लॉकडाउन का समय है, सामान मिलने में दिक्कत होती है, इसे आप घर पे आसानी से बना सकते हैं। इसकी रेसिपी आप ध्यान से देखिए। इस छोटी सी कटोरी के नाप से मैं दो कटोरी पानी और दो कटोरी विनेगर, दोनों का मात्रा बराबर होना चाहिए, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। और क्या है, मैं डेढ़ लीटर फुल क्रीम दूध ली हूँ और इसको फुल आंच पे रखी हुई हूँ गर्म होने के लिए। और ये क्या हमें इतना गर्म चाहिए जिसमें हमारी उंगली आराम से गर्मी को बर्दाश्त कर ले, उतना गर्म हो तभी हम विनेगर वाला पानी डालेंगे। ये परफेक्ट गर्म हो गई है। अब इसमें हम विनेगर वाला पानी डालेंगे, एक कड़छी डालेंगे इस तरह से। और आंच अभी पूरा फुल पे ही पूरे टाइम के लिए रहेगी। और इसको क्या हल्के हाथ से कड़छी को इस तरह से आप चलाइएगा, बहुत अच्छा से काम अपना शुरू कर देगी। बहुत तेज़ी से चलाने की ज़रूरत नहीं है। और देखिए थोड़ी देर हल्का हल्का बन रही थी। अब मैं दूसरी कड़छी दो तीन मिनट के बाद इस तरह से डाल दी हूँ। और दूसरी कड़छी डालने के बाद देखिए ये अपना काम शुरू कर दी है। अब इसमें क्या है, मोजरेला चीज़ अपना जो रफ्तार है वो तेज़ कर दी है। और देखिए बहुत अच्छे से बन जाएगी। देखिए अब शुरू हो गई है इकट्ठा होना। देखिए इस तरह से इकट्ठा हो जाती है। इसको तुरंत तुरंत नहीं डालिएगा विनेगर वाली पानी को, थोड़ा सा रुक रुक के काम कीजिएगा। अब देखिए जितना मेरा विनेगर वाला पानी बचा है उन सारी पानियों को मैं अब इसमें डाल दूंगी इस तरह से। अब देखिए कितना तेज़ी से ये अपना काम शुरू कर देगी। अब बहुत तेज़ी से हमारी ये चीज़ रेडी हो जाएगी। इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता। देखिए कितना अच्छा से ये इकट्ठा हो गई, माड़ी टाइप बनती है। और इसमें क्या है, इलास्टिक टाइप की होती है ये। अब गैस चूल्हा को पूरी तरह से बंद कर दीजिए। देखिए कैसे ये स्लिप कर जाएगी, बिल्कुल गो इसकी तरह होती है, च्विलगम जैसा होता है ना, वैसा ही ये बन जाएगी। अब सारे मोजरेला चीज़ को आप इसी में रहने दीजिए और कम से कम चार मिनट के लिए इसी गर्म पानी में रहने दीजिएगा। अब देखिए कठोत ली हूँ, उसके ऊपर मैं, मैं नेट रख दी हूँ और ये जो चीज़ बनी है इसको इस तरह से इसमें मैं धीरे धीरे करके डाल रही हूँ। हाथ को बचा के काम कीजिएगा, अभी गर्म है ये। अब बाकी दिक्कत हो रही है तो मैं इसको इकट्ठे ही इस तरह से पलट दी हूँ नेट के ऊपर।
सारे को। और ये पानी को फेंकिएगा नहीं, इसे चांदी का सामान तो टाइल्स साफ़ कीजिएगा, बहुत अच्छे से साफ़ हो जाती है। अब ये देखिए अभी बहुत गर्म है ये, इसलिए मैं इसे कड़छी से ही अच्छे से दाब दाब के, इसके अंदर बहुत दूध होता है, इसको इस तरह से आप दाबिएगा ना तो दूध निकलता रहेगा। और वो जितना इसे आप निचोड़ेंगी उतना ही आपका ये जो चीज़ है बहुत अच्छा से बन के तैयार होगा। देखिए कैसे अब इसको हाथ से लेके हाथ से खूब कस कस के दबाते जाइएगा, जितना दबाएंगी ना आप उतना इसमें इस दूध निकलेगा। इस तरह से देखिए दूध कैसे निकल रहा है, इसमें जितना दूध है उतना आप इस दूध को निकाल देंगी तो उतना ही आपका मोजरेला चीज़ बहुत अच्छा बनेगा। अब बीच बीच में क्या करना है, अभी पानी गर्म है जिसे अभी हम निकाले थे, अब इसी में मैं डुबा डुबा के फिर हाथ में रख कर इसको निचोड़ निचोड़ के इसका अंदर का पानी को पूरा दूध वाला पानी जो है पूरा निकाल देना है। जितनी ज़्यादा निकलेगी उतना अच्छा आपका मोजरेला चीज़ बनेगा। इसी तरह से आप इसे बीच बीच में पाँच सात बार डुबकी लगा के निचोड़िए, इस तरह से पूरी निचोड़ा जाएगी। अब क्या है, इस अलग बर्तन में मैं इसको डाल दी हूँ और ऊपर से ठंडा पानी डाल रही हूँ इस तरह से। अब इसको भी ठंडे पानी में डुबा के हाथ से इसको भी पाँच सात बार निचोड़ लीजिएगा तो बहुत अच्छी बनेगी। देखिए मैं इसको पाँच सात बार बहुत अच्छे से निचोड़ ली हूँ। अब गर्म पानी में मैं इसको लास्ट में डालूँगी इस तरह से। देखिए अभी बहुत गर्म है ये पानी। अब इसमें नमक डाल दूंगी आधा चम्मच, डेढ़ लीटर दूध के हिसाब से मैं इसमें डाल रही हूँ। आधा चम्मच अच्छा से डाल दी हूँ नमक, थोड़ी सॉल्टेड बन जाएगी, बहुत अच्छी लगेगी। अब इसको देखिए इस तरह से दाब दीजिएगा। अभी पानी बहुत गर्म है इसलिए मैं चम्मच से ही इसको इस तरह से कर रही हूँ, बहुत अच्छी बनती है। अब इसको क्या थोड़ा सा हल्का सा ठंडा हो जाए, हल्का सा, तो इसको इसी तरह से हाथ से फिर निचोड़िए। पूरी इसकी देखिए रस निकल गई है, ये परफेक्ट तैयार हो गई है। अब देखिए फॉइल पेपर जो हमारे पास है उसके बीच सेंटर में मैं इसको इस तरह से रखूँगी, बढ़िया से इसको चारों साइड से फोल्ड कर दूँगी, बॉल की तरह बनाऊँगी और मोदक टाइप का दिखेगी। इसको आप फ्रिज में रख दीजिएगा एक दो घंटे के लिए, फ्रीजर में नहीं, फ्रिज में रखिएगा। और दो घंटे के बाद इसे निकाल लीजिए। दिखाती हूँ इसे काट के कितनी अच्छी मोजरेला चीज़ हमारी बनी है, बिल्कुल मार्केट जैसे, इसमें कोई बबल्स नहीं है। आपको दिखाऊंगी काट के अभी।
देखिए ऐसे है अभी, बहुत ही सुंदर बनी है। इसे आप, इसका यूज आप पिज़्ज़ा वगैरह में कीजिए, परफेक्ट रिजल्ट देगी। इसको मैं आपको काट के दिखाती हूँ कितनी चिकनाई से बनी हुई है। इसमें थोड़ा मेहनत ज़रूर लगा है, पर ये चीज़ परफेक्ट तैयार हुई है हमारी। देखिए मैं दिखा रही हूँ कितना अच्छा, कितना चिकना पनीर की तरह ये बना है, पनीर से भी अच्छी बनी है। और इस अगर आपको मेरे मोजरेला चीज़ की रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले आपको। Thank you.